इस वीडियो में हम लोग दीपावली पर एक छोटा सा निबंध लिखना सीखने वाले हैं। दीपावली भारत देश में मनाए जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है। दीपावली कैसा त्योहार है? तो हमारे देश में मनाए जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से दीपावली जो है एक महत्वपूर्ण त्योहार है। यह त्योहार हर साल न केवल भारत में बल्कि पूरे विश्व में जहाँ पर भी भारतीय रहते हैं वहाँ पर मनाया जाता है। दीपावली का जो त्योहार है यह हर साल बहुत ही धूमधाम से और उत्साह के साथ न केवल भारत में बल्कि पूरे विश्व में जहाँ पर भी भारतीय रहते हैं वहाँ पर दीपावली को मनाया जाता है। दीपावली को दिवाली भी कहा जाता है। यह जो दीपावली शब्द है इसे दिवाली भी कहा जाता है। यह त्योहार हर घर में खुशियों की सौगात लाता है और इस दिन हर घर में भगवान गणेश और लक्ष्मी की पूजा की जाती है। दीपावली के दिन किसकी पूजा की जाती है? तो हर घर में दीपावली के दिन भगवान गणेश और लक्ष्मी की पूजा की जाती है। यूं तो दिवाली पांच दिनों का त्योहार है, जहां हर एक दिन अलग-अलग त्योहार है। दीपावली जो है ना, यह ऐसे देखा जाए तो नॉर्मली यह पांच दिनों का त्योहार है। पांच दिन पहले से ही दीपावली मनने लगता है और हर दिन का अलग-अलग अपना महत्व होता है और उनका अपना महत्व होता है। लेकिन आमतौर पर दो दिन सबसे खास होता है, एक छोटी दीपावली और एक दीपावली, ठीक। इसमें दो दिन सबसे खास है और इस तरह से यह पांच दिनों का त्योहार है। अब देखिए, दीपावली का त्योहार जो है ना, यह अक्टूबर नवंबर के माह में पड़ता है। दीपावली का त्योहार कब पड़ता है? तो या तो यह अक्टूबर में पड़ेगा या फिर नवंबर के महीना में पड़ेगा। अभी हमने पीछे पढ़ा कि इंग्लिश कैलेंडर में दीपावली कब पड़ता है, तो अक्टूबर में पड़ता है या फिर नवंबर में पड़ता है। लेकिन हमारे भारतीय कैलेंडर के अनुसार दीपावली जो है ना, यह कार्तिक माह के पंद्रहवें दिन अमावस्या को पड़ता है। दीपावली कब पड़ता है? तो कार्तिक माह के पंद्रहवें दिन जब अमावस्या आता है ना, उसी दिन दीपावली पड़ता है। अब हम यह भी समझ लेते हैं कि आखिर यह जो दीपावली का त्योहार है इसे मनाया क्यों जाता है। तो देखिए, रामायण के अनुसार भगवान राम के चौदह वर्ष के वनवास के बाद भगवान राम जब अयोध्या लौटे तो वहां के निवासियों ने राम जी के आने के खुशी में दीप जलाकर भगवान राम जी का स्वागत किया था। भगवान राम जब अपना चौदह वर्ष का वनवास पूरा करके रावण को मार के लंका से भारत आए तो वहां के निवासी ने क्या किए थे, दीप जलाकर भगवान राम का स्वागत किए थे। तभी से ही दिवाली का त्योहार मनाया जाता है।